Hello everyone, good morning and welcome back to my new blog. और अभी सुबह का टाइम हो रहा है और अभी टाइम हो रहा है दस बजे का और बस चाय नाश्ता हो गया है और अभी घर का कोई काम नहीं हुआ है, तो बस यहाँ पे मसाले पीसे जा रहे हैं। तो जो धनिया मैं डी मार्ट से लेके आई थी उसको पीसना था, काफ़ी दिनों से वो ऐसी रखी है क्योंकि मौसम नहीं हो रहा था सही, तो उसको धूप नहीं दिखा पा रहे थे। फिर कल मैंने इसको धूप में रखा धनिया को और खूब अच्छे से उसमें धूप लग गई और बस इसको मैंने पीस लिया है। और अभी धूप में मैंने रख दी थी लाल मिर्च, लाल मिर्च को भी धूप लग गई, उनको भी मैं पीस लूँगी। तो ये देखो लाल मिर्च थोड़ी सी है, इनको मैंने धूप दिखा दिया है, अच्छे से चटक गई है। वो सब पीस रहे हैं। रियान की छुट्टी हो गई है तो बस रियान देखो धनिया पीसने में लगा हुआ है, सब मदद कर रहे हैं मेरी। मज़ा आ रहा है धनिया पीसने में, बहुत अच्छा। देखो सब काम करे जा रहे हैं। तो यहाँ रियान भी काम में लगे हुए हैं और आज है छुट्टी वाला दिन, संडे है और रियान की तो अब छुट्टियाँ ही छुट्टियाँ हैं। अब इनको सीधा जाना है एक अप्रैल को और अब ये यही काम करेंगे घर में, मम्मी काम कर रही होंगी ना वही ये छुड़ाएंगे हाथों से। तो ये देखो रियान ने धनिया पीस दी, पूरा डब्बा भर गया है ये। तो ये देखो ये दो किलो का डब्बा है, ये पूरा भर गया है और एक आधा किलो का डब्बा भर गया है। और इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है धनिया से। तो ये घर की पिसी हुई धनिया है, बहुत अच्छी होती है, इसको यूज करो सब्जी में।
अरे यार खुल जा खुल जा।
क्या हो गया?
हम्म, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, घुमा के खोलते हैं।
ऐसे देखो, ऐसे घुमाओ, ऐसे निकालो। हाँ देखो कितना इजी है, निकालो। ये देखो रियान तो बड़ा मन से कर रहा है सारा काम। धनिया तो पिस गई है, लाल मिर्ची रह गई है तो वो कोई नहीं पीसेगा, उसको तो मुझे ही पीसना है। ये देखो कितनी महीन पिसी हुई है, छान छान के इसको हम भरते गए, छन्नी से छाना है और फिर जो मोटा मोटा निकलेगा इस उसको फिर से पीस लेंगे। धनिया हुआ, लाल मिर्ची पाउडर हुआ, ये सब मैं घर पे ही बनाती हूँ। और वैसे भी घर में बना लो, क्या दिक्कत है, थोड़ा सा ही तो टाइम लगता है और साल भर के लिए हम फ्री हो जाते हैं। और घर का बना हुआ अच्छा भी होता है और ये तो हमारे काम ही होते हैं। और वैसे भी फ्री बैठ के हम कर क्या रहे हैं, तो इसीलिए मैं घर में ही पीस लेती हूँ। धनिया छानी हुई थी तो ये भी गंदा है, अभी इसको साफ़ करना है। तो सब जगह सामान फैला हुआ है, ये देखो कैसे लगे हुए हैं सब लोग, धनिया छानने में लगा हुआ है, रियान भर रहा है। ये देखो साफ करेंगे अभी, ये देखो क्योंकि धनिया को छाना है ना तो वो सब जगह उड़ रही है, छा रही है। ऐसे हाथ में लेके घूम रहे हो, गिरा दोगे ना तो सारी धनिया फैल जाएगी।
पूरी धनिया पीस ली है और ये दो किलो का डब्बा है, ये पूरा भर गया है और ये है आधा किलो का डब्बा, तो ये भी भर गया है। पूरे एक साल ये धनिया चलेगी।
तो थोड़ी सी लाल मिर्च घर में रखी हुई थी तो इनको मैं डाल दूँगी धूप में। तो इनको अच्छे से धूप लग गई है और इनके जो डंठल है वो निकाल दूँगी और इसके बाद इसको पीस के रख लूँगी। तो अभी फ़िलहाल के लिए थोड़ी सी मैं पीस रही हूँ और बाकी की जब लेके आएंगे तब और पीस लेंगे। तो अभी ना ये घर में थोड़ी सी रखी हुई थी, ये पुरानी वाली लाल मिर्च है तो इनको मैं पीस के रख दूँगी और अभी जो नई वाली मिर्ची आएंगी ना तब और पीस लेंगे और उसमें से थोड़ी सी रख लेते हैं सब्ज़ी वगैरह में डालने के लिए, खड़ी जब सूखी खड़ी लाल मिर्च डालनी होती है। और यहाँ पे ये देखो रियान हाथ में से मतलब सामान छुड़ा रहा है, मतलब काम करने का इतना शौक़ लग रहा है। और इसने लाल मिर्च पीस दी थी और बस यहाँ जब तक ये लाल मिर्च पीस रहा था और मुझे करने थे जो खड़े गरम मसाले आते हैं ना, जो मिक्स होके आते हैं, तो उनको मुझे करना था अलग-अलग। तो उसमें ना जो बड़ी-बड़ी चीज़ें होती हैं, दालचीनी हुई, बड़ी इलायची हुई, ये सब यूज़ हो गई। और अब इसमें बची थी काली मिर्च हुआ, जीरा हुआ, लौंग वगैरह हुआ है, तो ये सारी चीज़ें मिक्स थी तो इनको मैं अलग-अलग कर दूँगी। और काली मिर्च को मुझे पीसना था, उसका पाउडर बना के रखना है क्योंकि बिल्कुल भी नहीं था काली मिर्च का पाउडर, तो बना के रख लेते हैं ना तो यूज़ हो जाता है। और अब तो गर्मी आ रही है तो दही वगैरह खाएंगे तो उसमें डलता है काली मिर्च का पाउडर। और जीरा है उसको भी मैंने अलग कर लिया है और उसको भर दूँगी मसालदानी में तो वो यूज़ हो जाएगा। और यहाँ देखो रियाद ने जो काली मिर्च है ना वो पीस दी है और इसने ना सारी चीज़ें इतनी बारीक पीसी हुई हैं, बहुत ही जो लाल मिर्च है वो तो इतनी बारीक पीस दी जैसे मार्केट की आती है ना, बिल्कुल उसी तरह से पीस दी है। और जीरा जो मैंने अलग कर लिया था वो मैंने भर दिया है मसालदानी में। और ये लाल मिर्च भरने वाला डब्बा है तो इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च बची हुई थी तो उसको मैंने मसालदानी में कर दिया है। और अभी जो लाल मिर्च पीसी हुई थी उसको मैं भर दूँगी उसमें। और इतनी लाल मिर्च से कुछ भी नहीं होगा तो अभी और आएगी तब जाके और मैं पीसूँगी। तो यहाँ देखिए सारी चीज़ें पीस ली है और काली मिर्च भी पीस ली है, तो ये बन गया काली मिर्च का पाउडर। इसको भर के रख लेंगे और गर्मियों में बहुत ही यूज़ होता है, रायता वगैरह हुआ, दही वगैरह हुआ है। तो वैसे तो ये सारी चीज़ें मार्केट में पिसी हुई मिलती है, लेकिन मैं मार्केट से लेके नहीं आती हूँ, घर में करती रहती हूँ। तो एक आदत बनी रहती है अगर घर में करते रहते हैं, और अगर हम ये घर में नहीं करेंगे ना तो हमारी आदत छूट जाएगी।
किचन कैसे फैला हुआ है, कितने सारे बर्तन इकट्ठे हो गए हैं धुलने के लिए, फैला हुआ है सब जगह, धनिया मिर्ची, ये देखो। तो ऐसे काम होता है मेरा। ये देखो बैठे हैं काम करने वाले, अब इनको ये नहीं पता कि वहाँ पे मिर्च डली हुई है, धनिया डली है, वहाँ जाके बैठ गए हैं। स्लैब पे मिर्च पड़ी हुई है, स्लैब पे मिर्च डली है, तो तुम वहाँ बैठ गए। देखो मुड़ो, देखो पूरा पैंट गंदा हो गया तुम्हारा।
हम करेंगे।
तुम्हें क्यों शौक लग रहा है इतना?
अरे हमने सारा का सारा फैला दिया। हम तो हम तो साफ़ करेंगे ना।
मैं कर दूंगी।
मैं कर दूँगा।
तो भाई ऐसे काम होता है। अभी इनकी छुट्टी रहेगी ना, अभी ये ऐसे ही परेशान करेंगे।
आप आप चिल करो आप चिल करो।
क्या चिल करो, ये बर्तन भी धो लोगे? तो अभी हो रहा है दोपहर का टाइम और देखो धनिया सही टाइम पे पीस ली और बादल हो गए हैं। सुबह अच्छी खासी धूप निकली थी और अब देखो बादल हो गए, एकदम से ठंडा मौसम हो गया। ये देखो बहुत तेज से बादल आ गए हैं। और यहाँ पे टीवी चल रही है, थोड़ा सा शोर हो रहा है। और यहाँ पे रियांत बना रहा है मैगी। इतना तेज नहीं करते हैं, इतना मीडियम पे।
यार
तो ये बन रही है बॉयल मैगी, इसमें डला हुआ है शिमला मिर्च, गाजर और ये हरी मिर्च डली हुई है।
जल्दी जल्दी बन जाएगा। जल्दी जल्दी बन जाएगा।
सबको मैगी खानी है तो मैगी बना रही हूँ यहाँ पे। और ये है आलू का हलवा जो महाशिवरात्रि वाले दिन बनाया था। तो ये देखो उस दिन तो किसी ने खाया ही नहीं क्योंकि व्रत वाले दिन खाया ही नहीं जाता है। और अभी मैं खा रही हूँ आलू का हलवा, तो इसको मैंने कर लिया है गरम।
तो मैंने हलवा को कर लिया है गरम और यहाँ बैठ के मैं सीरीज़ भी देखूँगी और हलवा भी खाऊँगी।
यहाँ पे मैगी बन गई है, तो ये रही संडे स्पेशल मैगी।
तो यहाँ जब तक मैगी बन गई थी और बस देखिए बढ़िया सी बॉयल वाली मैगी बनाई हुई है मैंने और बस अब प्लेट लगाएंगे और सब।
ये देखो संडे स्पेशल चल रहा है, मूवी चल रही है और यहाँ मैगी बनी हुई है, मैगी खा रहे हैं सब लोग। और ये रही मेरी प्लेट।
मैगी खाने के बाद मैं बैठ गई हूँ रुई लेके और यहाँ पे मैं अपनी सीरीज़ भी देखती रहूँगी और ये बाती भी बना लूँगी। तो दोनों काम होते रहते हैं। तो इस तरह से अपना टाइम निकाल के ये बाती बना के मैं रख देती हूँ क्योंकि बाती भी बहुत ज़्यादा लगती है और बनी रखी रहती है ना, तो आ, हमारा जो काम है वो आसान रहता है। और इसको मैं बना रही हूँ दूध से, तो ये दूध से ना बहुत अच्छे से बन जाती है बात, बाती खुलती नहीं है। और इनको थोड़ा सा सुखाएंगे और इसके बाद डब्बे में भर के रख देंगे क्योंकि दूध से बनाते हैं ना तो इनको थोड़ा सा सुखाना होता है। और फिर हो गया था चाय पीने का टाइम, तो यहाँ पे देखो मैंने चाय बना दी है और सबको चाय दे देंगे। और रियांत के लिए मैंने किया है दूध गरम, तो रियांत को मैं दूध दे रही हूँ। और यहाँ पे चल रही है सीरीज़, तो वो सीरीज़ देखते जा रहे हैं। तो किचन से ना मेरा काम भी होता रहता है और सीरीज़ भी देखते रहते हैं। तो यहाँ बैठ के अपनी चाय पियेंगे और सीरीज़ भी देखेंगे। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं महारानी सीरीज़, तो जो महारानी का थर्ड एपिसोड आया है वो हम लोग देख रहे हैं। और अभी हो गया है पूजा करने का टाइम, तो देखिए इतनी सारी बाती मैंने बना ली हैं और अभी मैंने किया है घी गरम, तो बाती ख़त्म हो गई थी तो इनको मैं भर दूँगी टिफ़िन में और इकट्ठी बना के रख देते हैं ना, तो बस जल्दी से पूजा हो जाती है। और ये देखिए दूध से बनाते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसी बनती है और जो बाती है वो बिल्कुल नहीं खुलती है।
पूजा कर ली है और अब मैं एक दिया तुलसी माता को लगा देती हूँ।
शाम की पूजा हो गई है और अभी टाइम हो रहा है शाम के साढ़े सात बज रहे हैं। तो अभी मैं जा रही हूँ नीचे सब्जी लेने। तो आज सब्जी मंडी लगी हुई है तो वहाँ से सब्जी ले आएंगे क्योंकि सब्जी बिल्कुल भी नहीं है, सारी सब्जियाँ ख़त्म हो जाती है। तो पूरे हफ्ते भर के लिए भर के लाते हैं सब्जी और फ्रूट्स वगैरह। तो भाई आज था संडे और संडे ना स्पेशल हो जाता है और मेरे लिए तो कुछ ज़्यादा ही स्पेशल हो जाता है। तो यहाँ पे लगा ली मूवी और मूवी देखते देखते ना बहुत ही सारा काम हो जाता है। मैगी बना दो, चाय बना दो, मूवी देखते देखते ना आराम कुछ सुकून कुछ नहीं होता है और काम और बढ़ जाता है। मैं मूवी देख रही थी तो यहाँ मैंने रुई रख ली और अपनी बाती बनाने लगे। तो ये देखो इतनी सी बाती मैंने बना ली है, बस इनको ऐसी खुला रख दिया है और कल इनको डब्बे में भर के रख देंगे। तो बस ऐसे ही टाइम निकालना होता है। तो घर के छोटे छोटे काम ना कभी ख़त्म नहीं होते हैं, कुछ ना कुछ काम निकल के आ ही जाता है डेली। खाना वाना नहीं बना है, पहले सब्जी ले आते हैं और इसके बाद फिर मैं डिनर बनाऊंगी। सारे काम हो गए हैं, मसाले वगैरह पीस लिए हैं, धनिया पीस ली, मिर्च पीस ली और बाती भी मैंने बना के रख दी है। तो ये सब ना काम करने ही पड़ते हैं। तो जैसे जैसे बस एक रूटीन बना रहता है, ये ख़त्म हुआ तो दूसरा काम तुरंत ही स्टार्ट हो जाता है। और आज जैसे ये काम था, कल पता नहीं नया कौन सा काम आ जाए। तो बस ऐसे ही रूटीन बना रहता है घर के कामों का और टाइम निकालना ही पड़ता है क्योंकि करना ही करना है, क्योंकि हमें ही करना है ये सारे काम, तो फिर करने ही पड़ते हैं। तो चलिए सब्जी लेके आते हैं और इस वाली वीडियो का कर रही हूँ मैं यहीं पे एंड। तो ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care, good night.